आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों AIIMS BSc nursing and paramedical के 2022 सेशन की बेसिक रजिस्ट्रेशन की जो लास्ट डेट थी वो आपकी 14 मई 2022 थी। अब आप 2022 के लिए एप्लीकेशन फॉर्म के लिए बेसिक रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकते। अगर आपने बेसिक रजिस्ट्रेशन पहले या प्रीवियस ईयर कर रखा है तो आप अपना आर जनरेट कर सकते हैं या आप अपना फाइनल रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस है वो अभी ऑनगोइंग है। जो आपकी लास्ट डेट है वो 27 मई 2022 है, तो तब तक आप कर सकते हैं। अब काफ़ी सारे बच्चों का ये एक डाउट था कि सर इसकी करेक्शन विंडो कब होगी, ओपन होगी, और साथ ही हम अपना स्टेटस है बेसिक रजिस्ट्रेशन का वो कब चेक कर पाएंगे। तो अभी फ़िलहाल हम इस वीडियो में बेसिक रजिस्ट्रेशन की बात करेंगे, तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को दबाइए, इससे कि आने वाले सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और दोस्तों आपकी जो भी डाउट है, सभी डाउट से संबंधित मैंने ऑलरेडी आपको वीडियोज़ में इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवा रखी है, तो आप हमारे चैनल पर जाके AIIMS 2022 के सभी वीडियोज़ आप देख लीजिए, जिनसे आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी और आपके जो भी डाउट है वो सारे डाउट वहाँ से आप क्लियर कर सकते हैं। तो दोस्तों आपके बेसिक रजिस्ट्रेशन की अगर बात की जाए कि करेक्शन विंडो की, तो करेक्शन विंडो है वो आपकी 17 मई 2022 से ओपन होगी और 20 मई 2022 तक आपकी ओपन रहेगी। तो अगर आपके बेसिक रजिस्ट्रेशन में किसी भी तरीके की कोई करेक्शन है आपको करनी है, केवल बशर्ते उसमें यह है कि आपकी जो करेक्शन करना है वो आपका जिस वजह से आपका जो रीज़न दिया गया है केवल वही आप अपडेट कर पाएंगे। उसके अलावा जैसे काफ़ी सारे बच्चों का ये था कि सर हम क्या आप अपनी कैटेगरी चेंज कर सकते हैं, फादर नेम की जगह मदर नेम हो गया है, या हमारे जो डिटेल्स है वो गलत फील हो गई है, उनमें करेक्शन कर सकते हैं। तो दोस्तों ऐसा अगर प्रीवियस ईयर देखा जाए तो इस तरीके की कोई भी एडिट करने का ऑप्शन आपको नहीं दिया जाता था, लेकिन अगर 2022 में इस तरीके का सभी को अगर एडिट करने का ऑप्शन दिया जाता है 17 मई से 2022 से 20 मई 2022 के बीच में, तो उसकी अपडेट आपको प्रोवाइड करवा दी जाएगी। लेकिन अगर विगत वर्षों में देखा जाए तो केवल वही एक पर्टिकुलर चीज़ को एडिट करने के लिए आपको ऑप्शन दिया जाता था जो आपकी रिजेक्ट हुई है। अगर आपका एक्सेप्ट हो जाता है तो उसमें तो आप कुछ भी चीज़ है वो आप एडिट नहीं कर सकते, चाहे आपकी इन्फॉर्मेशन गलत ही क्यों ना हो। बेसिक रजिस्ट्रेशन में अगर आपकी बेसिकली देखा जाए आपकी AIIMS के द्वारा, तो उसमें आपकी फ़ोटो, थंब इंप्रेशन और आपकी सिग्नेचर, केवल तीन बेसिस पे ही आपका जो बेसिक रजिस्ट्रेशन है वो रिजेक्ट किया जाता था। और 17 मई 2022 से 20 मई 2022 को सभी कैंडिडेट जिन्होंने बेसिक रजिस्ट्रेशन किया है, आरयूसी कोड जिन्होंने जनरेट कर लिया और फाइनल रजिस्ट्रेशन कर रखा है, उन सभी कैंडिडेट्स को भी अपना स्टेटस है वो आपको चेक करना रहेगा, क्योंकि ये कंपलसरी है। हो सकता है कि आपने आरयूसी जनरेट कर लिया, आपने अपना फाइनल रजिस्ट्रेशन कर लिया, लेकिन आपकी जो बैक साइड में जो बेसिक रजिस्ट्रेशन की जो अपडेट है वो आपकी रिजेक्ट कुछ किसी ना किसी वजह से आपकी रिजेक्ट हो गई है, तो वो आपको चेक करना है। अब बात करते हैं कि आपका जो स्टेटस है वो कब तक अपडेट हो जाएगा। तो दोस्तों अगर Status Update की बात की जाए बेसिक रजिस्ट्रेशन की, तो काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के आपके जो स्टेटस है वो अपडेट हो रहे हैं, जिनके नहीं हुए हैं। 17 मई तक सभी स्टूडेंट का स्टेटस है वो अपडेट हो जाएगा।
जिनकी किसी तरह कोई भी कमी नहीं है तो उनका एक्सेप्टेड शो करेगा और जिनका कुछ ना कुछ इशू है तो वो रिजेक्टेड शो करेगा। जैसा कि एक कैंडिडेट हैं, उनका जो स्टेटस है अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं उनका शो हो रहा है और उनका रिजेक्ट कर दिया गया बेसिक रजिस्ट्रेशन का, जबकि उन्होंने अपना आर you see generate कर लिया, फाइनल रजिस्ट्रेशन कर लिया है और इनका यहाँ पे रीज़न भी दिया गया है, आपका जिस वजह से भी रिजेक्ट किया जाएगा वो रीज़न भी दिया जाएगा आपका। तो इसमें देख सकते हैं आप पे, we regret to inform that the images uploaded by you are not as per the instructions. तो इनका रीज़न दिया गया था कि photograph is without white background, तो वाइट बैकग्राउंड नहीं था, इस वजह से इनका जो बेसिक रजिस्ट्रेशन है वो रिजेक्ट कर दिया गया। तो अब ये क्या करेंगे, अब 17 मई से 20 मई के बीच में अपना नया फोटो है वो अपलोड कर देंगे, फिर आपका जो स्टेटस है वो अपडेट हो जाएगा और फिर उसमें आपका जो स्टेटस है उसमें एक्सेप्टेड आपको शो कर देगा। तो इसी तरीके से आपका सिग्नेचर से रिलेटेड कुछ भी इशू हो सकता है, जैसे साइज़ का हो गया या तो आप उनको भी एडिट कर सकते हैं। उसमें आपका जब रिजेक्ट का आएगा तो ही कर पाएंगे, लेकिन अगर 2022 में कुछ चेंजेस कर देते हैं कि आप सभी चीज़ें चेंज कर सकते हैं तो उसके अपडेट आपको प्रोवाइड करवा दी जाएगी। लेकिन विगत वर्षों में अगर देखा जाए तो इस तरह कोई भी ऑप्शन आपको दिया नहीं जाता था। तो स्टेटस आपका अभी आप चेक भी कर सकते हैं, शायद हो सकता है कि आपका स्टेटस है वो अभी भी अपडेट कर दिया गया हो या 17 मई तक तो आप सभी कैंडिडेट का स्टेटस है वो अपडेट कर दिया जाएगा। और दोस्तों जिन कैंडिडेट का पेमेंट रिलेटेड इशू है या जिनका फोटो रिलेटेड इन प्रोग्रेस में शो कर रहा है तो उनका भी अपडेट है वो 17 मई तक आपका कंफर्म हो जाएगा कि आपका पेमेंट से रिलेटेड या कोई भी इशू हो तो वो 17 मई से पहले पहले आपका अपडेट हो जाएगा। तो आप चिंतित होने की आवश्यकता नहीं है और समय समय पर आपको अपडेट हमारे चैनल पर आपको प्रोवाइड करवा दी जाएगी। अब दोस्तों आपके फॉर्म से रिलेटेड तो इन्फॉर्मेशन या आपके एडमिट कार्ड या एग्जाम पैटर्न से रिलेटेड या एग्जाम कब होगा वो सारी जानकारी आपको प्रोवाइड करवा दी जाएगी। लेकिन जो मेन आपका टारगेट है कि आपको अपना सिलेक्शन है वो किस तरीके से लेना है, क्योंकि फॉर्म आप फिल कर देंगे उसमें कोई दिक्कत नहीं है, फॉर्म आपका एक्सेप्ट भी हो जाएगा, एडमिट कार्ड भी आ जाएगा, लेकिन जो मेन आपका टारगेट है वो है आपका एडमिशन कंफर्म करना। एडमिशन AIIMS में लेना हर एक कैंडिडेट का ड्रीम होता है, लेकिन इस रास्ते को आपको पार करना इतना ईजी नहीं जितना आप सोच रहे हैं। कंपटीशन काफ़ी टफ होता जा रहा है ईयर बाय ईयर, तो आपको सही स्ट्रेटजी बनानी होगी, स्मार्टनेस के साथ में स्टडी करनी होगी, तो ही आप अपना जो पाथ है, अपना टारगेट है वो आप अचीव कर पाएंगे। तो इसके लिए दोस्तों मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको ऑब्जेक्टिव e-BOOK प्रोवाइड करवा रखी है, कंप्लीट सिलेबस बेस्ड है, आपके 11th और 12th N C E R T based, चाहे आप B S C nursing की प्रिपरेशन कर रहे हो या पैरामेडिकल की प्रिपरेशन कर रहे हो, आपके लिए एनफ है, क्योंकि आपके पास में इतना ही समय बचा है कि आप ऑब्जेक्टिव फोकस कर सकते हैं। और सेकंड आपका है मॉक Test Paper, तो आपको ऑब्जेक्टिव पे आपको फोकस करना है, सेकंड आपका मॉक Test Paper है। तो इतने कम समय में अगर आपने इन दोनों पे भी अच्छी पकड़ कर ली और इनको भी अच्छे से क्लियर कर लिया तो आप 100% अपना सिलेबस है वो निकाले जाएंगे।
ऐसा नहीं कि आप इधर उधर भाग रहे हैं कि मैं ये भी पढ़ दूँ वो भी पढ़ लूँ, आप पढ़ कुछ भी नहीं पाएंगे और समय ऐसे ही वेस्ट हो जाएगा। तो आप अपना एक टारगेट बना के और एक शेड्यूल बना लीजिए और उस शेड्यूल के अनुसार आप ऑब्जेक्टिव पे ज़्यादा फोकस कीजिए। जो मेरे द्वारा ऑब्जेक्टिव e-BOOKS प्रोवाइड की गई है दोस्तों, इसमें आपको chapter wise easy, medium, difficult दोनों लेवल के क्वेश्चन आपको इसमें देखने को मिलेंगे। अगर आपके एग्जाम में ईजी टू मीडियम लेवल के क्वेश्चन आते हैं तो एज it is आपको इन्हीं e-BOOKS में से आपको देखने को मिलेंगे। प्रीवियस ईयर जिन कैंडिडेट ने अच्छे से फॉलो किया था वो ऑलरेडी AIIMS के जो विभिन्न इंस्टीट्यूट हैं, चाहे आपके AIIMS दिल्ली हो या बठिंडा हो या पटना हो या भुवनेश्वर हो, नागपुर हो, सभी में उनका एडमिशन ईजिली हो गया है। तो आपके पास में एक सुनहरा मौका है। बाद में आप रिग्रेट फील करें कि काश मैं उस समय को सही यूटिलाइज कर लेता या कर लेती तो आज मेरा भी एडमिशन है वो AIIMS में होता। जब आपके कलीग्स का एडमिशन हो जाएगा फिर आपको रिग्रेट फील रहेगा। तो ये समय है, सही डिसीजन लीजिए। अब काफ़ी सारे बच्चों का ये भी रहता है कि सर हम क्या कोर्स आप करवा दोगे, क्या हमें कोर्स करवा दो। तो दोस्तों जो चीज़ पॉसिबल नहीं है वो किस तरीके से करवाई जा सकती है। अब आप ये मान के चलिए कि थर्टी डेज में आप ग्यारहवीं और बारहवीं, इलेवंथ और ट्वेल्थ की आपने स्टडी किया दो साल में, ये थर्टी डेज में किस तरीके से कंप्लीट हो जाएगा सिलेबस। अगर क्रैश कोर्स की भी बात की जाए तो वो उसके लिए भी आपको मिनिमम की बात कर रहा हूँ नाइन्टी डेज चाहिए। नाइन्टी डेज में आप अपना क्रैश कोर्स कर पाएंगे, वो भी आप बेसिक बेसिक चीज़ें, आप कंसेप्ट तो आप क्लियर ही नहीं कर पाएंगे। अगर आपने पहले कंसेप्ट क्लियर कर रखा तो क्रैश कोर्स कंप्लीट कर पाएंगे। तो थर्टी डेज में आप सेल्फ स्टडी भी ज़्यादा फोकस कीजिए और ऑब्जेक्टिव को आप जितनी बार रिपीट कर सके, रिवाइज कर सके, उतना आपके लिए बेनिफिट रहेगा। और पैरेलल जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है आपके लिए mock test paper. Mock test paper आप जितना एक दिन का मॉक Test Paper एक दोगे तो उतना ही आप में शार्पनेस आएगी, आप समझ पाएंगे कि पेपर पैटर्न किस तरीके का आएगा, क्वेश्चन किस तरीके के पूछे जाएंगे, तो आपको एक समझ बढ़ जाएगी। और आपका जो भी टॉपिक एक वीक है तो आप पर्टिकुलरली उसी टॉपिक पे आप फोकस कर पाएंगे। आपको ऐसा पूरा सिलेबस नहीं पढ़ना जो दो साल में आपने रीड किया वो आप किस तरीके से थर्टी डेज में कंप्लीट कर लेंगे। तो थोड़ा सा प्रैक्टिकली सोचेंगे तो आपको चीज़ें समझ में आएगी। बाकी आप जैसे भेड़ चाल चल रहे हैं, बाकी वैसे अगर आप चलना चाहते हैं तो वो आपकी मर्जी है। तो आप ये जो e-BOOK है किस तरीके से अवेल कर सकते हैं, English लैंग्वेज में भी प्रोवाइड की गई है, हिंदी मीडियम कैंडिडेट है उनके लिए भी प्रोवाइड की गई है। मॉक Test Paper भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल करवाए गए। टेन सेट पेपर है English मीडियम के लिए है और फाइव सेट पेपर है हिंदी मीडियम कैंडिडेट के लिए। मॉक Test Paper में से आपको एज it is काफ़ी सारे क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। तो ये दो चीज़ें अगर आप फॉलो कर लेते हैं थर्टी डेज में तो भी आप अपना सिलेक्शन कंफर्म कर लेंगे। और दोस्तों अवेल करने की सभी की प्रोसेस बिल्कुल सेम है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया गया है उस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे इस तरीके से इंटरफेस आएगा। बाय now पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे बाय now पे क्लिक करेंगे आपको अपनी डिटेल्स फिल करनी है, जैसे कि अपना नाम, अपनी एक्टिव ईमेल आईडी जिसके आपके पास में पासवर्ड हो और अपनी कॉन्टैक्ट डिटेल्स। फिर आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही नेक्स्ट पे करेंगे पेमेंट के लिए पूछा जाएगा। आप PhonePe, Paytm, debit card, credit card, net banking जो भी मोड हो उससे पेमेंट कर सकते हैं। पेमेंट कंफर्मेशन के बाद में तुरंत डाउनलोड फाइल का ऑप्शन आएगा, वहाँ से आप अपनी e-BOOK को डाउनलोड कर सकते हैं। सेम इसी प्रोसेस है जो मॉक Test Paper है उनको भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। मॉक Test Paper की एक फाइल डाउनलोड होगी पेमेंट कंफर्मेशन के बाद में, और उस फाइल को आप डाउनलोड कर लेना। उसमें सारे मॉक Test Paper के लिंक दिए गए हैं, लिंक को कॉपी करके अपने ब्राउजर में पेस्ट करना है और उस ब्राउजर के माध्यम से आप जैसे ही ओके पे क्लिक करेंगे आपका मॉक Test Paper है वो स्टार्ट हो जाएगा। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करेंगे, कितने करेक्ट है कितने इनकरेक्ट है वो आपको वहाँ पे सारे के सारे शो हो जाएंगे। इनके अलावा अगर आपके पास में टाइम बचता है तो आप पी वाई क्यू जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है उनको भी सोल्व कर सकते हैं। जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है उनके भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड किए गए हैं। हिंदी और English दोनों मीडियम के लिए हैं, पैरामेडिकल और B.Sc Nursing सभी के, तो वो भी आप अवेल कर सकते हैं। तो ये स्टडी मटेरियल आप जरूर फॉलो करें, बाकी आपकी मर्जी है। मैं केवल आपको गाइड कर सकता हूँ, रास्ता दिखा सकता हूँ, चलना आपका काम है, चलना चाहते हैं या नहीं चलना चाहते वो आपकी मर्जी है दोस्तों। कोई भी डाउट हो, कोई भी इशू कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, इंस्टाग्राम फॉलो करके वहाँ से भी जानकारी ले सकते हैं, या जिनके पास इंस्टाग्राम नहीं है वो मुझे मेरी पर्सनल टेलीग्राम आईडी है at the rate S C triple O seven, इस पर मैसेज करके भी जानकारी ले सकते हैं। तो दोस्तों फिलहाल के लिए ये अपडेट थी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ में। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।